आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो आपको भयानक गर्मी से लू से बचाएगी, आपकी पेट की सभी समस्याओं का समाधान करेगी, डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छी है और वेदों में इसे रामबाण शरबत भी कहा गया है। ये शरबत है बेल का, इसे Wood Apple भी कहते हैं।
Hello guys, welcome back to my channel Apna Chokha. Apna Chokha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बेलपत्थर का शरबत।
आज मैं आपको दो तरह से बेल का शरबत बनाना सिखाऊंगी। एक तो है Instant और दूसरा है Long shelf life। इसलिए मेरी वीडियो को पूरे एंड तक जरूर देखें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। इससे मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से मिल जाएगा। बेल पत्थर के शरबत के लिए मैंने यहाँ पर दो बेल लिए हैं। एक बेल पत्थर से मैं पहले Instant बनाऊंगी, दूसरे बेल से मैं Long shelf life वाला शरबत बनाऊंगी। बेल पत्थर की स्किन बहुत हार्ड होती है, इसे चाकू से काटना मुश्किल है। इसको तोड़ने के लिए मैंने यहाँ पर पैसल यूज़ किया है। आप चाहो तो ज़मीन पर रखा पत्थर से भी इसे तोड़ सकते हो। पैसल से ये बहुत अच्छी तरह से अब टूट चुका है। अब हम एक बाउल को लेकर उसके अंदर इसके रेशे को डालेंगे। एक चम्मच की हेल्प से इसके सारे गुद्दे को हम निकाल लेंगे। हमारा बेल पत्थर अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी निकला है। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। कभी-कभार बेल का रेशा अंदर से सख्त भी निकल आता है। उस कंडीशन में आप बेल के सारे रेशे को निकाल लें, उसके अंदर एक गिलास पानी डाल के आधे घंटे के लिए छोड़ दें। आधे घंटे के बाद बेल का गूदा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। मेरा गूदा यहाँ पर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, इसलिए मैं यहाँ पर इसे रेस्ट के लिए नहीं छोड़ूंगी। इसमें आप आधा गिलास पानी डालें और हाथों से अच्छी तरह मसलें। ऐसा करने से रेशा और बीज हाथ से अलग हो जाएंगे। इसी के साथ मैं एक बेल पत्थर में चार चम्मच चीनी की मिलाऊंगी। चीनी की मात्रा आप यहाँ पर कम या ज़्यादा कर सकते हो। चम्मच या हाथ की सहायता से चीनी और गूदे को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब चीनी गूदे के अंदर अच्छी तरह से मिल जाए तब हम उसको छानेंगे। बेल का शरबत बनाने के लिए आप मिक्सी का यूज़ कभी ना करें, क्योंकि मिक्सर ग्राइंडर में इसके बीज भी साथ में पिस जाते हैं, जो शरबत को कड़वा कर देते हैं। अब छन्नी की सहायता से गूदे को हम अच्छी तरह से छानेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे इसमें आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो। हमारा बेल का गूदा अच्छी तरह से निकल कर तैयार हो गया है। एक गिलास में पहले हम आइस क्यूब्स डालेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर आधा नींबू का रस डालूंगी। नींबू से बेल के शरबत के अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। उसके बाद हम बेल का शरबत और साथ में पानी को ऐड करेंगे।
शरबत को बहुत अच्छी तरह से हिलाएंगे। इसी साथ मैं यहाँ पर चौथाई चम्मच काला नमक डालूंगी और चौथाई चम्मच पुदीना पाउडर की। इससे बेल का शरबत बहुत ज़्यादा स्वाद लगता है। यहाँ पर हमारा Instant bel ka sharbat बनकर तैयार है।
Instant शरबत हमारा बनकर तैयार है। अब हम बनाएंगे Long shelf life वाला शरबत। गूदे के छानने तक सेम प्रोसीजर रहेगा जैसे मैंने Instant में बनाया है। अब मैं यहाँ पर 250 ग्राम चीनी मिलाऊंगी। चीनी की मात्रा मैंने Instant के मुकाबले यहाँ पर ज़्यादा ली है, क्योंकि चीनी से ही हमारा शरबत यहाँ पर प्रिजर्व होगा। गूदे को और चीनी को हम अच्छे से मिलाएंगे ताकि चीनी अच्छे से मिल जाए। चीनी मिलने के बाद अब एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर हम इस गूदे को डाल देंगे। करीब 5 मिनट तक हम इसे तेज़ आंच पर पकाएंगे। इस शरबत को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कोई भी कलर या कोई एसेंस का यूज़ नहीं किया है, ये बिल्कुल नेचुरल है। यहाँ पर मुझे 5 मिनट हो गए लगातार चलाते हुए और चीनी भी इस अच्छी तरह से पक चुकी है। अब आंच को बंद करेंगे और अच्छी तरह से इसे ठंडा करेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर 3 नींबू लूँगी। नींबू को काट कर अब इसकी जूस को निकालेंगे। तीनों नींबू का जूस हमने अब एक कटोरी में निकाल लिया है।
नींबू के रस को अब शरबत के अंदर छान कर मिलाएंगे। अगर आपको बेल का शेक बनाना है तो बिना नींबू मिलाए इसके अंदर दूध मिलाएं और मिक्सी में 2 मिनट चला लें। आपका 2 मिनट के अंदर बेल का शेक भी रेडी हो जाएगा। नींबू को अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप इसे बोतल में डालकर फ्रिज में रखें। ये शरबत आपका 15 दिन तक टिका रहेगा। अब आपने जब भी सर्व करना हो बर्फ़ डालें, शरबत डालें, नमक और मसाला डालकर इसे सर्व करें। आप इसे बिना मसाले के भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन मसाले के साथ ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आज मैंने एक वीडियो के अंदर आपको 3 रेसिपी सिखाई हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक हैव अ नाइस डे।